सब्सक्राइब कीजिए crickonrail यूट्यूब चैनल को और दबाइए इस पास में दिए गए बेल आइकन को ताकि आपको मिल सके क्रिकेट और Railway से जुड़ी हर छोटी बड़ी अपडेट सबसे पहले। So hey guys welcome back to the channel. मेरा नाम है संस्कार और आप देख रहे हैं Rail Talks. तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं हम हमारे आज के Rail Talks एपिसोड को। बात करेंगे हमारी अपडेट्स के बारे में, लेकिन अपडेट्स के बारे में बात करने से पहले यहाँ पर हम लोग बात कर रहे थे हमारी लास्ट वीडियो के पोल के बारे में, जहां पर मैंने आप लोगों से पूछा था कि Indian Railways की जो टोटल ट्रैक लेंथ है वो कितनी है। ऑप्शंस आप लोगों को यहाँ पर पास में दिख रहे होंगे और साथ ही में दिख रहा होगा पोल का रिजल्ट भी। दोस्तों इसका जो सही आंसर है वो है वन लाख ट्वेंटी वन थाउजेंड और आप में से सेवेंटी नाइन परसेंट लोग जो हैं उनने बिल्कुल सही आंसर दिया है। दोस्तों हालांकि इस चीज़ को हम लोग परफेक्टली एकदम नहीं बता सकते क्योंकि Indian Railways में हर रोज़ जो ट्रैक की लेंथ है वो बढ़ती जा रही है, इसका हर रोज़ जो है प्रोग्रेस होता जा रहा है। लेकिन इंटरनेट के आंकड़ों के अकॉर्डिंग अगर हम लोग देखें तो one lakh twenty one thousand जो है वो बिल्कुल सही आंसर है और इसको लेकर मैं और कोई बहस नहीं करना चाहता क्योंकि आप में से बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो अभी नीचे कमेंट बॉक्स में जाके लिखेंगे कि भाई ये आंसर गलत है, इसमें से अभी जो वन लाख ट्वेंटी वन थाउजेंड है इससे बहुत ज़्यादा हो चुका है। तो इसको अभी हम लोग असाइड रखते हुए अब बढ़ते वीडियो में आगे बात करते हैं आज की वीडियो के पोल के बारे में। तो दोस्तों आज की वीडियो के पोल के लिए आप लोगों का सवाल ये है कि हमारी Indian Railways में चलने वाली डेक्कन ओडिसी को पहली बार कब इंट्रोड्यूस किया गया था, यानी कि ट्रैक पर पहली बार कब आई थी। ऑप्शंस आप लोगों पर आई बटन के ऊपर मिल जाएंगे, इसके बारे में मुझको ज़रूर से बताइएगा। इसके बारे में हम लोग कल की वीडियो में चर्चा करेंगे। दोस्तों अब हम लोग बढ़ते वीडियो में आगे बात करते हैं हमारी सबसे पहली अपडेट की। दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले अपडेट निकल कर आ रही है वो आ रही है एर्नाकुलम जंक्शन की तरफ से। दोस्तों एर्नाकुलम जंक्शन के आसपास के जितना भी एरिया है, यानी कि एर्नाकुलम के आसपास जितने भी टाउन है छोटे-छोटे, यहाँ पर अभी बहुत ज़्यादा जो आप बोल सकते हैं कि क्राउडेड सिटी हो गई है और इसकी वजह से यहाँ पर काफ़ी सारे जो लोग हैं ये कई बार ट्रैक के ऊपर आ जाते हैं और ऐसे में जान जाने का जो खतरा है ये काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया है। तो दोस्तों इसके मद्देनज़र रखते हुए हमारी जो Indian Railways है इसने फैसला लिया है कि एर्नाकुलम के आसपास जितने भी टाउन है या फिर जितना भी यहाँ पर Railway ट्रैक है इसके आसपास में जो बाउंड्री वॉल्स उनको कंस्ट्रक्ट किया जाएगा और ये जो काम है इसको बहुत ही जल्दी शुरू कर दिया जाएगा क्योंकि इसको सेंटर की तरफ से जो एनओडी है ये ऑलरेडी मिल चुकी है। तो काफ़ी अच्छी अपडेट है यार। अब देखने वाली बात ये रहती है कि ये काम कब तक कंप्लीट हो पाता है और हम लोग उम्मीद करते हैं यार कि सिर्फ एर्नाकुलम जंक्शन पर ही नहीं बाकी Indian Railways के हर एक Railway स्टेशन के आसपास हम लोग को ऐसी फैसिलिटी देखने के लिए मिले और एक दिन ऐसा भी आए जब Indian Railways के सारे ट्रैक्स के आसपास हम लोग को ऐसी जो बोल सकते हैं फेंसिंग वगैरह है ये देखने के लिए मिल जाएगी। दोस्तों यहाँ पर जो अगली अपडेट निकल कर आ रही है वो आ रही है BMC यानी कि बॉम्बे म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन की तरफ से। दोस्तों अपडेट आप लोगों के लिए काफ़ी अच्छी निकल कर आ रही है। आप लोगों ने कई बार देखा होगा कि अभी यहाँ पर हमारा जो दिल्ली वाला सेक्शन है यहाँ पर अगर आप लोग मेट्रो से निकल कर बाहर जाते हैं तो मेट्रो से निकल कर आप लोग बाहर जाएंगे तो वहाँ पर एक साइकिल का स्टेशन रहता है जहाँ से आप लोग जो साइकिल है उसे मिनिमम सब्सक्रिप्शन के साथ में लेकर जो है कहीं पर भी जा सकते हैं और इसके जो है आसपास में बहुत सारे स्टैंड्स बनाए गए हैं। तो दोस्तों शायद इसी से इंस्पायर होकर हमारी जो BMC है उसने भी ये डिसाइड किया है कि अब हमारा जो ये Railway स्टेशन रहेंगे, यानी कि आप बोल सकते हैं कि जो हमारा थाने Railway स्टेशन हो गया, इसके बाद में हमारा मुंबई सेंट्रल हो गया और भी जितने भी मुंबई में Railway स्टेशन है बड़े-बड़े, या फिर छोटे छोटे सभी जगह पर आप लोग को ये जो साइकिल की फैसिलिटी है ये बहुत ही जल्दी अवेलेबल होती हुई दिख जाएगी। तो काफ़ी अच्छी अपडेट है यार। उम्मीद हम लोग यही करते हैं कि बहुत ही जल्दी ये जो काम ये BMC जो है वो कंप्लीट कर लेगी, क्योंकि ये BMC और Railway जो है दोनों ही साथ में मिलकर कोलेबोरेशन में काम कर रहे हैं। तो और हम लोग उम्मीद ये करते हैं कि आगे जाकर हमको Indian railways के हर एक Railway स्टेशन पर ऐसी फैसिलिटी देखने के लिए मिले, क्योंकि अगर हम लोग साइकिल का इस्तेमाल करते हैं तो कहीं ना कहीं ना हम लोग हमारा जो एनवायरनमेंट है इसको बचाने में हमारा कॉन्ट्रीब्यूशन दे रहे हैं। दोस्तों यहाँ पर जो अगली अपडेट निकल कर आ रही है वो आ रही है हमारी मुंबई से लेकर अहमदाबाद के बीच में बनने वाली Bullet Train को लेकर। दोस्तों इसको लेकर काफ़ी ज़्यादा हम लोग जो है कन्फ्यूजन में रहते हैं कि अगर Bullet Train हमारी इंडिया में आ भी जाएगी उसके बाद भी हमारे जो इंडिया है यहाँ पर जो ज़्यादा लोग हैं वो Bullet Train को प्रेफर नहीं करेंगे। हालांकि यहाँ पर अभी हमारी जो Indian Railways है उसने एक चीज़ क्लैरिफाई करी है कि अगर Bullet Train का प्रोजेक्ट 2023 तक ट्रैक के ऊपर आ जाता है तो उस टाइम पे पर डे Bullet Train से ट्रैवल करने वाले जो लोग होंगे उनकी संख्या रहेगी तकरीबन छत्तीस हज़ार, ऐसा इन लोगों ने एस्टिमेट लगाया है। और अगर हम लोग बात करें इसके फेयर की यानी कि किराए की, तो इसका जो किराया होगा वो तीन हज़ार के आसपास रहेगा, यानी कि तीन हज़ार से स्टार्ट होगा। Bullet Train में भी शायद अलग अलग क्लासेस रहेंगी तो जो किराया है वो वेरी कर सकता है, लेकिन तीन हज़ार बहुत ही मेरे को लगता है कि इकोनॉमिकल रहेगा एक तरीके से अगर आप लोग Bullet Train में सफ़र कर रहे हैं तो। अब इसके बारे में आप लोगों का और क्या सोचना है मुझे ज़रूर से बताइएगा नीचे कमेंट बॉक्स में। बहुत ज़्यादा मुझको इकोनॉमिकल लग रहा है क्योंकि अभी हम लोग अगर फर्स्ट एसी में ट्रैवल करते हैं और वहीं अगर हम लोग चौदह पंद्रह घंटे की जर्नी करते हैं तो उसमें भी हम लोग जो है तकरीबन इतना ही पैसा दे देते हैं। और अगर वहीं हम लोग तीन हज़ार रुपये इन्वेस्ट करके हमारी जो जर्नी है उसका ट्रैवल टाइम हम लोग आधा ही जो है कट ऑफ कर लेते हैं और हमारी जो ट्रैवल एक्सपीरियंस है वो भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाए, तो उसके लिए तीन हज़ार रुपये मेरे को लगता है कि वैलिड है। आप लोगों को और क्या लगता है इस कॉस्ट के बारे में, या फिर आप लोगों को लगता है कि ये जो कॉस्ट है ये तीन हज़ार रुपये नहीं होगी या फिर ज़्यादा होगी? आपके जो भी व्यूज़ हो मुझे ज़रूर से बताइएगा नीचे कमेंट बॉक्स में। दोस्तों यहाँ पर जो अगली अपडेट निकल कर आ रही है वो आ रही है हमारी एमसीएफ रायबरेली की तरफ से। दोस्तों एमसीएफ को जब मैन्युफैक्चरिंग के लिए हमारी जो Indian Railways इसने बनाया था तब हमारी Indian Railways का मेन मोटो ये था कि हमारी जो ये एमसीएफ है ये हमको हर साल एक हज़ार एलएचबी डब्बे जो है वो मैन्युफैक्चर करके दे। और इसी के बाद में यहाँ पर हमारी जो एमसीएफ है इसकी कैपेसिटी बढ़ी, यहाँ पर वर्कर्स बढ़े, इसकी एफिशिएंसी बढ़ी और इसके बाद में हम लोग इससे एक्सपेक्ट कर रहे थे कि ये हर साल हम लोगों को दो हज़ार जो कोचेस है ये बना कर दे एटलीस्ट। और अभी अगर हम लोग बात करें इस फाइनेंशियल ईयर की तो दोस्तों इस फाइनेंशियल ईयर के अभी चार महीने बीते हैं और इस चार महीने में हमारी जो एमसीएफ है इसने 554 एलएचबी कोचेस जो है वो ऑलरेडी मैन्युफैक्चर कर दिए हैं, जो कि एक बहुत ही बड़ा नंबर है सिर्फ चार महीने में 554 कोचेस को मैन्युफैक्चर करने का। और अगर हम लोग इस हिसाब से देखें तो ये जो नंबर है ये 2200 या 2300 के आसपास पहुंच जाएगा, जो कि एक बहुत ही बड़ी अचीवमेंट होगी हमारी एमसीएफ के लिए। उम्मीद हम लोग यही करते हैं यार कि ये जो मैन्युफैक्चरिंग है एलएचबी कोचेस की, इसको Indian Railways इसी तरीके से और भी ज़्यादा जल्दी जल्दी करती रहेगी, ताकि आगे जाकर हमारा जो सफ़र है Indian Railways में ये काफ़ी ज़्यादा सेफ और सिक्योर हो जाएगा।
दोस्तों यहाँ पर जो अगली अपडेट निकल कर आ रही है वो आ रही है Indian railways के एक बहुत ही अच्छे इनिशिएटिव को लेकर। दोस्तों आप सभी लोग जानते हैं कि हमारी जो Indian railways है ये बहुत सारी जगह अपनी Railway लाइन डालती है और इस Railway लाइन को डालने के लिए हमारे बहुत सारे जो पेड़ हैं इनको काटा जाता है। काफ़ी सारी यहाँ पर जो आप बोल सकते हैं कि जो लोग हैं, परिवार हैं, वाइल्ड लाइफ है, बहुत ज़्यादा परेशान होती है इस Railway लाइन की वजह से। हालांकि ये एटलीस्ट हमारी जो नेशन है उसको सर्व ही करती है, आखिरी में जाके काफ़ी सारे लोगों को यहाँ पर फैसिलिटी होती है Railway लाइन बनने से, लेकिन हमारा जो नेचर है वो काफ़ी ज़्यादा इससे सफ़र करता है। तो दोस्तों इसी को पे बैक करने के लिए या फिर इसी को आप बोल सकते हैं कि इनिशिएट करने के लिए हमारे जो पीयूष गोयल साहब इनने काफ़ी अच्छा जो है एक कदम उठाया है। और इस कदम के अंतर्गत दोस्तों वेस्टर्न Railway में आने वाले ऐसी 20 जगह को आइडेंटिफाई किया है जहां पर आने वाले टाइम में पच्चीस हज़ार से भी ज़्यादा जो पेड़ है उनको लगाया जाएगा। और ये हम लोग बोल सकते हैं कि एक इनिशियल स्टेज है, इसको आगे जाकर हमारी जो Indian railway से ये और भी ज़्यादा बढ़ाने वाली है। और ये जो पच्चीस हज़ार पेड़ लगने वाले हैं ये पूरी तरीके से हमारी जो Railway के जोन्स रहेंगे या फिर Railway की जो ज़मीन रहेगी उसी के ऊपर लगाए जा रहे हैं। तो काफ़ी अच्छी अपडेट है। अब देखने वाली बात यह रहती है कि आगे जाकर हमारी Indian railways और कौन-कौन से जोन्स को आइडेंटिफाई करती है और और कहां-कहां पर हम लोग को ये जो ट्री प्लांटेशन का काम है ये होता हुआ दिखता है। दोस्तों यहाँ पर जो अगली अपडेट निकल कर आ रही है वो आ रही है इलाहाबाद से लेकर प्रयागराज के बीच में चल रहे हमारे डबलिंग के काम को लेकर। दोस्तों इसके बारे में मैंने आप लोग को ऑलरेडी अपडेट दे दी थी कि ये जो काम है ये कंप्लीट हो चुका है, इसका सीआरएस इंस्पेक्शन भी हो चुका है, पूरी तरीके से सक्सेसफुल भी हो गया सब कुछ। लेकिन सारी चीज़ें सक्सेसफुल होने के बाद में भी एक जो बड़ा क्वेश्चन मार्क था वो ये था कि भाई सब कुछ हो गया तो अब यहाँ पर ट्रेनें कब से चलेंगी। तो दोस्तों फाइनली आज से यहाँ पर जो ट्रेनों का संचालन है दोनों ही लाइन के ऊपर काफ़ी अच्छी तरीके से शुरू कर दिया गया है। और अब आने वाले टाइम में आप लोग को इस पर्टिकुलर सेक्शन में यानी कि जो Train का डिले है वो काफ़ी ज़्यादा कम होता हुआ दिख जाएगा, क्योंकि अब यहाँ पर दो ट्रैक्स हैं, एक अप एक अप ट्रैक हो गया, एक डाउन ट्रैक हो गया, जिससे कि ट्रेनों का जो ट्रैफिक है काफ़ी अच्छे तरीके से फैसिलिटेट हो जाएगा। उम्मीद हम लोग यही करते हैं कि आगे जाकर भी Indian railways इसी तरीके के और भी अच्छे अच्छे काम करती रहेगी। दोस्तों यहाँ पर जो अगली अपडेट निकल कर आ रही है वो भी आ रही है हमारी Bullet Train प्रोजेक्ट को ही लेकर। दोस्तों यहाँ पर एक हमारा जो Bullet Train प्रोजेक्ट है ये एक स्टेप और आगे बढ़ा है, यानी कि एक स्टेप अहेड चला गया है। और यहाँ पर अब हमारा जो बिल्डिंग का कंस्ट्रक्शन है या फिर हमारा जो Railway स्टेशन का कंस्ट्रक्शन है उसके टेंडर्स जो है वो अलॉट करना शुरू कर दिए गए हैं। पर्टिकुलरली दोस्तों ये जो अपडेट आ रही है ये आ रही है वडोदरा से लेकर हमारा अहमदाबाद वाला जो सेक्शन है उसको लेकर। यहाँ पर जो टेंडर्स है उसको जारी कर दिया गया है, पाँच सौ करोड़ से लेकर हज़ार करोड़ तक भी जो टेंडर्स हैं ये गए हैं। तो काफ़ी अच्छी अपडेट है यार। अब देखने वाली बात ये रहती है कि सबसे पहले लैंड एक्विजिशन का काम कब तक कंप्लीट हो पाता है। अभी Indian railways का टारगेट है कि दिसंबर तक जो लैंड एक्विजिशन का काम है इसे कंप्लीट कर लिया जाए। अब दिसंबर तक होता है या फिर नहीं होता है, क्योंकि अभी भी लैंड एक्विजिशन को लेकर काफ़ी ज़्यादा जो अपोज है वो किया जा रहा है। आप लोगों को क्या लगता है कि क्या 2023 तक Bullet Train जो है वो ट्रैक पर आ पाएगी, दौड़ पाएगी और हम लोग Bullet Train में सफ़र कर पाएंगे या फिर नहीं कर पाएंगे? क्या है आपका सोचना, इसके बारे में मुझे ज़रूर से बताइएगा नीचे कमेंट बॉक्स में।
दोस्तों यहाँ पर जो अगली अपडेट निकल कर आ रही है वो आ रही है हमारी Indian Railways की ट्रेन्स को लेकर। दोस्तों हमारी Indian Railways की ट्रेन्स में बहुत ही जल्दी आप लोगों को मूवीज़, न्यूज़ और इसके अलावा म्यूज़िक वगैरह की जो स्ट्रीमिंग फैसिलिटी है वो अभी तक आप लोगों को देखने के लिए नहीं मिलती थी, लेकिन देखने के लिए बहुत ही जल्दी आप लोगों को मिलने वाली है। दोस्तों यूजुअली ये जो फैसिलिटी आप लोगों को फ्लाइट्स में देखने के लिए मिलती है, जब आप लोग फ्लाइट में जाते हैं और आप लोग जब अपना WiFi उसको कनेक्ट करते हैं तो आप लोगों को बहुत ही अच्छा जो कंटेंट है वो देखने के लिए मिलता है। लेकिन अगर अभी हम लोग Indian Railways में जाकर यही काम करते हैं तो ये जो कंटेंट मिलता है हम लोगों को काफ़ी ज़्यादा बोरिंग मिलता है, इसलिए काफ़ी सारे जो लोग हैं वो इसको लेकर इंटरेस्टेड भी नहीं होते हैं। लेकिन इसको अभी यहाँ पर हमारी Indian Railways पूरी तरीके से चेंज करने वाली है अपनी रेल टेल के साथ में, आप बोल सकते हैं कि एक तरीके से पार्टनरशिप करके, हालांकि पार्टनरशिप तो नहीं बोलेंगे कि रेलटेल तो हमारी Indian Railways की सब्सिडरी है, तो ये जो दोनों ही कॉरपोरेशन है एक, एक तरीके से, या फिर ये जो दोनों कंपनीज हैं ये साथ में मिलकर कर रही हैं एक तरीके से बहुत ही अच्छा काम। और यहाँ पर आप लोगों को आने वाले टाइम में Onboard जिस जिस भी Train में आप लोगों को WiFi की सुविधा मिलती है वहाँ पर आप लोगों को काफ़ी अच्छी मूवीज़, गाने, सॉन्ग वगैरह ये सब सुनने के लिए मिल जाएंगे। अब देखने वाली बात ये रहती है कि प्रैक्टिकली ये सब कब पॉसिबल हो पाता है। दोस्तों यहाँ पर अगली और आज की जो फाइनल अपडेट निकल कर आ रही है वो आ रही है इंडिया में बनने वाली Hyperloop को लेकर। दोस्तों Hyperloop का अगर हम लोग कंसेप्ट की बात करें तो ये जो दुबई वाला हमारा सिटी है वहाँ पर बहुत ही अच्छी तरीके से इसको कंसेप्चुलाइज करके दिखाया गया था कि भाई किस तरीके की Hyperloop होगी, क्या इसका सेटिंग अरेंजमेंट होगा, किस तरीके से ये चलेगी, क्या इसकी स्पीड होगी। इसके बाद में हमारी इंडिया ने भी इसको अपनाने की कोशिश करी। यहाँ पर वर्जिन वन करके कंपनी है, उसने यहाँ पर आकर पूरी तरीके से बताया था कि भाई किस तरीके से हम लोग हमारी इंडिया में भी जो Hyperloop है इसको इंस्टॉल कर सकते हैं। और इसको आइडेंटिफाई किया गया था मुंबई से लेकर पुणे वाले सेक्शन में। बताया ये गया था कि दोस्तों यहाँ पर अभी साढ़े तीन घंटे का टाइम लगता है इन दोनों सिटी के इसके बीच में ट्रैवल करने में अगर हम लोग बाय रोड जाते हैं, और वहीं अगर Hyperloop बन जाती है तो आप लोग सिर्फ तीस मिनट में ये जो सफ़र है इसको कंप्लीट कर पाएंगे। तो दोस्तों इसको एक स्टेप अहेड बढ़ाते हुए हमारी जो Indian की गवर्नमेंट है या फिर इंडिया की जो गवर्नमेंट है वो आगे गई है और उन लोगों ने यहाँ पर टेंडर्स जो हैं वो अलॉट करना शुरू किए हैं। और अब ये जो टेंडर अलॉटमेंट का काम हुआ है तो हम लोग बोल सकते हैं कि इंडिया वर्ल्ड में ऐसी पहली या दूसरी कंट्री बन गई है जहाँ पर कि Hyperloop को एक रियलिटी बनाने के लिए काम शुरू कर दिया गया है, क्योंकि इसके पहले यूएई जो है उसने काम शुरू किया गया था। इसके बारे में यूएई में जो बहुत सारी आप बोल सकते हैं कि एग्जीबिशंस हैं वो लगाई गई थी और इंडिया ने इसको अपनाया, लेकिन ये अभी तक प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं हो पा रहा था क्योंकि अभी तक यहाँ पर Hyperloop जो है उसको इंसानों के लिए ये एक तरीके से सेफ़ है या फिर नहीं है ये अभी तक घोषित नहीं किया गया है। लेकिन फाइनली अगर इंडिया में इसका काम शुरू हो रहा है तो इसका मतलब ये सेफ़ है और इसको लेकर आगे जाकर जो भी अपडेट आती है आपको सब पता चल जाएगा Rail Talks एपिसोड में। दोस्तों बस आज के Rail Talks एपिसोड में ये थे कुछ मेजर मेजर अपडेट्स, मिलेंगे बहुत ही जल्दी एक और नए और फ्रेश एपिसोड के साथ में। इसी के साथ में आप लोगों के लिए एक अपडेट और मेरी तरफ से कि भाई कल पौने आठ बजे या फिर आठ में दस कम पाँच कम में मैं जो है अपने दूसरे चैनल पर यानी कि Indian क्रिकेट डायरीज वाला जो चैनल है उस पर लाइव रहूँगा। यानी कि आपको ये जो एपिसोड मिलता है Rail Talks वाला, ये मिलेगा कल आप लोगों को पौने आठ के आसपास। तो जैसे ही आप लोगों को ये वाला एपिसोड मिलता है वैसे ही मैं अपने दूसरे चैनल के ऊपर लाइव आ जाऊँगा। तो आप लोग ये वाला जो हमारा Rail Talks एपिसोड है इसको देखकर डायरेक्टली उस चैनल के ऊपर आ जाइएगा, वहाँ पर हम लोग काफ़ी सारी बातें करेंगे। और अब रही बात कि मैं इस चैनल पर क्यों लाइव नहीं आ रहा हूँ, तो दोस्तों अभी यहाँ पर जो है मेरे को थोड़ा कॉपीराइट इशूज़ के प्रॉब्लम लग रहे हैं, तो पहले मैं उस चैनल के ऊपर लाइव जाता हूँ, उसके ऊपर मैं थोड़ा टाइम तक जो है वो लाइव स्ट्रीम करके देखता हूँ। उसके बाद में अगर सारी चीज़ें वहाँ पर सही रहती है तो उसके बाद में यहाँ पर मैं आ जाऊँगा, इस चैनल के ऊपर भी हम लोग लाइव स्ट्रीम करेंगे। कल बहुत देर तक लाइव रहने वाला हूँ मैं, कल बहुत सारी बातें करेंगे। अब इसके अलावा मिलेंगे बहुत ही जल्दी एक और नए और फ्रेश वीडियो के साथ में। तब तक के लिए be a traveller, be explorer. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।
दोस्तों बस आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो कर दो इसे जल्दी से लाइक कर दो, इसे शेयर अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ में। और अगर आप लोग आए हो चैनल पहली बार और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिख रहा होगा आपको चैनल का लोगो, जिसके ऊपर क्लिक कर आप कर सकते हैं चैनल को सब्सक्राइब। और पास में दिख रही होंगी और दो वीडियो, जिनको देखना बिल्कुल ही मत भूलिएगा। मुलाकात होगी आपसे बहुत जल्दी एक और नई और interesting वीडियो के साथ में। तब तक के लिए be a traveller, be explorer. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।